आलू उत्पादन करने वाले किसानों के लिए आलू प्रौद्योगिकी केंद्र अब एक खुशखबरी लेकर आया है। कृषि जगत में हरियाणा के बागबानी विभाग के तहत पोटैटो टेक्नोलॉजी केंद्र शामगढ़ का ये एक क्रांतिकारी कदम है। बता दें कि हरियाणा के करनाल स्थित बागबानी विभाग के तहत आलू केंद्र उन्नत खेती करने में अपना अहम योगदान दे रहा है। किसान अब बिना जमीन, बिना मिट्टी, हवा में ही आलू उगा सकेंगे, जिसमें पैदावार भी दस गुना ज्यादा होगी। यानी कि किसान परंपरागत खेती की बजाय एरोपोनिक तकनीक के प्रयोग से कम लागत में आलू की ज्यादा फसल उगाकर ज्यादा मुनाफा कमा सकता है। जी हां, ये संभव है कृषि की नई तकनीक एरोपोनिक से। करनाल के शामगढ़ स्थित आलू प्रौद्योगिकी केंद्र द्वारा किसानों के लिए ये नई विधि निकाली गई है, जिसमें बिना जमीन बिना मिट्टी के हवा में ही आलू उगेंगे और पैदावार भी दस गुना ज्यादा होगी। विशेषज्ञों ने बताया कि इस सेंटर का इंटरनेशनल पोटैटो सेंटर के साथ एक एमओयू हुआ है। इसके बाद भारत सरकार द्वारा एरोपोनिक प्रोजेक्ट को अनुमति मिल गई है। इससे पहले किसान आलू के बीज का उत्पादन करने के लिए आमतौर पर ग्रीन हाउस तकनीक का इस्तेमाल करते थे, जिसमें पैदावार काफी कम आती थी। एक पौधे से पांच छोटे आलू मिलते थे, जिन्हें किसान खेत में रोपित करता था। इसके बाद बिना मिट्टी के कॉकपिट में आलू का बीज उत्पादन शुरू किया गया था। इसमें पैदावार करीब दो गुना हो गई थी। इसके बाद अब एक और कदम आगे बढ़ाते हुए एरोपोनिक तकनीक से आलू उत्पादन किया जा रहा है, जिसमें बिना मिट्टी बिना जमीन के आलू पैदा होने लगे हैं। इसमें एक पौधा 40 से 60 छोटे आलू तक दे रहा है, जिन्हें खेत में बीज के तौर पर रोपित किया जा रहा है। इस तकनीक से करीब 10 से 12 गुना पैदावार बढ़ जाएगी। इस बारे में जानकारी देते हुए doctor Munish Singhal senior consultant ने बताया कि एरोपोनिक एक महत्वपूर्ण तकनीक है, जिसके नाम से ही स्पष्ट होता है एरोपोनिक्स यानी हवा में ही आलू पैदा करना। उन्होंने बताया कि इस तकनीक में जो भी न्यूट्रिएंट्स पौधे को दिए जाते हैं वह मिट्टी के जरिए से नहीं बल्कि लटकती हुई जड़ों से दिए जाते हैं। इस तकनीक के जरिए से आलू के बीजों को बहुत ही अच्छा उत्पादन कर सकते हैं, जो कि किसी भी मिट्टी जनित रोगों से रहित होंगे। उन्होंने बताया कि परंपरागत खेती के मुकाबले में इस तकनीक के जरिए से ज्यादा संख्या में पैदावार मिलती है। उन्होंने बताया कि आने वाले समय में इस तकनीक के जरिए से अच्छी गुणवत्ता वाली बीज की कमी को पूरा किया जा सकेगा। केंद्र पर एक यूनिट में इस तकनीक से बीस हजार पौधे लगाने की क्षमता है, जिससे आगे फिर करीब आठ से दस लाख मिनी ट्यूबर्स या बीज तैयार किए जा सकते हैं। वहीं आलू केंद्र के subject matter specialist Shardul Shankar ने बताया कि केंद्र ने आलू की पैदावार में एक और कदम बढ़ाते हुए सीपीआरआई की मदद से दो करोड़ की लागत से इस केंद्र में एक सिस्टम इंस्टॉल करवाया है, जिससे आलू के बीज के उत्पादन की क्षमता लगभग तीन से चार गुना बढ़ गई है।
उन्होंने बताया कि इस तकनीक से न केवल हरियाणा के किसान बल्कि दूसरे राज्यों के किसानों को भी लाभ मिलेगा। इससे किसानों को उच्च श्रेणी व गुणवत्ता वाला बीज कम दामों पर प्राप्त होगा। उन्होंने बताया कि नई टेक्निक से तैयार की गई किस्मों में कुफरी, मोहन, पुखराज व चिप्सोना वन उत्पादन में शामिल है। इसके अलावा सत्तर अन्य किस्मों के क्लोन हैं जिनके ऊपर शोध चल रहा है। शार्दुल शंकर ने बताया कि उनके केंद्र में दो अंतर्राष्ट्रीय किस्में भी हैं, जिसमें बांग्लादेश से यूसी मैप व भूटान से एक किस्म है। इन किस्मों को अभी इस केंद्र में ट्रायल बेस पर लगाया गया है। आने वाले समय में सीपीआरआई की मदद से इनको रिलीज किया।
डॉक्टर साहब एरोपोनिक टेक्निक क्या है क्या है?
आलू प्रौद्योगिक केंद्र शामगढ़ करनाल पर हम एक नया कदम और बढ़ाते हुए, आलू बीज की गुणवत्ता को बढ़ाते हुए एक एरोपोनिक्स टेक्निक हम लोगों ने इस्तेमाल की है और यहाँ पे लगभग दो करोड़ की लागत से एक सिस्टम इंस्टॉल करा है सीपीआरआई की मदद से। इससे हमारी जो आलू बीज की ब्रीडर सीड की जो क्षमता है उत्पादन की, वो लगभग तीन से चार गुना बढ़ गई है। इससे आसपास के राज्यों और हरियाणा के सभी हरियाणा के किसानों को जो है बेनिफिट होगा, वो लाभान्वित होंगे। और इससे जो है उच्च स्तरीय, उच्च श्रेणी का विषाणु रहित और जो भी मिट्टी से जनित रोग है उससे रहित बीज आप लोगों को, किसान भाइयों को कम दामों पर मिल मिल सकेगा।
डॉक्टर साहब कौन कौन सी नई वैरायटी यहाँ पर आई है, कोई अलग से?
इसमें अभी जो है हमारे पास कुफरी मोहन, कुफरी पुखराज और चिप्सोना वन वैरायटीज़ हमारे पास उत्पादन में है। इसके अतिरिक्त नीलकंठ वैरायटी है हमारे पास, जो कि आयरन की कमी को पूरा करती है और ये बोनाफाइड वैरायटी है इसके सीपीआरआई की। इसके अलावा हमारे पास लगभग सत्तर अन्य क्लोन हैं CPI international centre for potato के, जिसके ऊपर हम लोग आगे मल्टी लोकेशन ट्रायल्स कर रहे हैं और उसमें से जो भी वैरायटी हरियाणा राज्य या भारत देश के लिए जो भी विभिन्न राज्यों के लिए जो अच्छी होगी उसको हम लोग सीपीआरआई की मदद से रिलीज़ करेंगे।
डॉक्टर साहब कोई ऐसी वैरायटी जो बाहर से ला के यहाँ पे ट्रायल के लिए लगाई हो?
यहाँ हम लोग दो इंटरनेशनल वैरायटीज़, एक तो बांग्लादेश से है यूसी यूसी मैप करके एक वैरायटी है और एक भूटान की वैरायटी है। हम लोग यहाँ ट्रायल बेस पे लगाया हुआ है हम लोगों ने इसको, और अगर ये यहाँ पर सक्सेसफुल होती है तो सीपीआरआई और सिप की मदद से हम इसको यहाँ पे रिलीज़ करेंगे।
उत्पादन शक्ति कितनी है इनकी?
ये लगभग डेढ़ सौ, एक सौ बीस से डेढ़ सौ क्विंटल के आसपास इनकी क्षमता है। और ये जो है इसमें से एक वैरायटी सेलाइन टॉलरेंट है, ये जो है क्षारीय जो मिट्टी रहती है उसके लिए उपयुक्त है। और एक वैरायटी जो है वो अर्ली वैरायटी में से है ये, और वो जो है सत्तर से पचहत्तर दिन की वैरायटी और लाल रंग के अंदर है।
आने वाले समय में किसानों को फ़ायदा मिलेगा?
आने वाले समय में जो ये वैरायटीज़ है इससे उत्पादन क्षमता बढ़ेगी और जो पौधे के ऊपर उसको संरक्षित करने के लिए, उसको बचाने के लिए जो फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड का जो खर्चा होता है वो भी बचेगा और प्रोडक्शन भी बढ़ेगी इससे।
हाँ आपका पूरा नाम?
मैं शार्दुल शंकर, यहाँ सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट हूँ, आलू प्रौद्योगिकी केंद्र शामगढ़ करनाल पर।
ठीक। डॉक्टर साहब एरोपोनिक टेक्निक क्या है, क्या विधि है ये, किस तरह से करें?
देखिए, एरोपोनिक की टेक्निक जैसा कि नाम से स्पष्ट होता है कि एरोपोनिक यानी हवा में आप आलूओं का उत्पादन कर रहे हैं। ये टेक्निक अन्य दूसरे फसलों में भी ली जा सकती है, बट आलू जैसे जो ट्यूबर हैं इस तरह के, उनके लिए बड़ा ही बड़ी ही सुटेबल है। और आप इस तकनीक में देखेंगे कि जो भी न्यूट्रिएंट्स दिए जाते हैं वो सॉइल के थ्रू नहीं है, बल्कि ये डायरेक्टली मिस्ट के थ्रू ये आपको जड़ों में दिए जाते हैं। और इसमें मिस्ट के लटकती हुई जड़ें हैं आलू की, तो इनको हम सीधा न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। और इस तकनीक के ज़रिए आप आलू की बहुत अच्छे किस्म के बीजों का उत्पादन कर सकते हैं, जो कि किसी भी तरह के मिट्टी जनित रोगों से रहित होंगे, किसी भी प्रकार के वायरस से फ्री होंगे। और साथ ही साथ इसमें आपको नंबर ऑफ़ ट्यूबर्स जो हैं या आलू की संख्या जो है वो बहुत ही ज़्यादा मिलती है। परंपरागत जो हम खेती करते हैं उसके मुकाबले में आप 30 से 50 तक ट्यूबर्स आप इसमें ले सकते हैं, जो कि सामान्यतः हम परंपरागत खेती में इसके मुकाबले काफ़ी कम रहती है। तो ये तकनीक आने वाले दिनों में एक बहुत ही एक सीड की जो कमी है, हमारे अच्छे गुणवत्ता की सीड को कमी को पूरा करने में ये बहुत ही सहायक हो सकती है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण तकनीक है। और हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से ये एक डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर की तरफ से ये बड़ा ही अच्छा प्रयास है। इससे इस जो हमारा यहाँ पे आलू प्रौद्योगिकी केंद्र शामगढ़ का जो ये सेंटर है, पोटैटो टेक्नोलॉजी सेंटर, और इसमें जो ये तकनीक जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसकी जो यूनिट बनाई गई है, इसकी तकरीबन बीस हज़ार पौधों की क्षमता है एक, एक, एक वक्त में। और उन बीस हज़ार पौधों से हम तकरीबन आठ से दस लाख आलू के उच्च गुणवत्ता के मिनी ट्यूबर्स या सीड्स को हम ले सकते हैं। तो ये जो है एक बहुत ही व्यापक स्तर का एक प्रयास है सरकार की तरफ से किसानों को अच्छा सीड प्रोवाइड करने के लिए।
आने वाले समय में टेक्निक काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगी किसानों के लिए भी।
बिल्कुल, ये आने वाले समय में यही ये टेक्निक हो सकता है शायद दूसरी टेक्निक्स को रिप्लेस करे, क्योंकि इस टेक्निक में बहुत सारी खूबियां हैं जो दूसरी टेक्निक्स में हमें नहीं मिलती हैं।
आपका पूरा नाम?
मैं डॉक्टर मनीष सेंगर हूं और मैं आलू प्रौद्योगिकी केंद्र में सीनियर कंसल्टेंट हूं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.